लिवाप अपोलका है अब मैं यहां पर आपको कुछ चेप्टर बढ़ा हुआ जो आपकी तीन्टाय क्लास में करके एक चेप्टर आपका खत्म हो जागा आपको एक ही क्लास में सारे चेप्टर या भी 25 के मिनिट के वीडियो में आपका पूरा एक चेप्टर नहीं करवा सकता ठीक है यदि यह कोई ऐसा करवाता भी है तो आपके साथ गलत करता है क्योंकि जो मेट्स में आजकल की जो एक्जाम होती है उसमें बहुसती टैप के कोशन बनते हैं यदि मैं लग अलग तरीके से सोल होते हैं और उन कोशन को सोल करना यह मैं आपको बताओं का पहले तो एक आप जो बेसिक इस्तेमाल करते हो उन्हों का शोर्ड तरीका जो आप कोशन्ट देखते से इंसा लगा सकते हो मैं आपको MPPOLICE के आपका पूरा सिलिबस करवा दूआ मैंने आपको उससर के कुछ चीज़े बताई थी कुछ कोशन बताए थे और वह आपका बिल्कुल बेसिक था यदि कोई नहीं बच्चा यदि पढ़ना चाहता है जो पहली बार यदि मेच से पढ़ रहा हो कॉंपटिशन की तो उस वीडियो को जरूर देखिए क्योंकि वह बिल्कुल इजी है बिल्कुल मैंने पहली बार इतना नीचे तक पढ़ाया है तो अब आते हैं थोड़ा लेवल पर कोश्चन को कैसे करना है बेसिक तरीका और तो तो आपके लिए एक चीज़ और रेएं इसमें हाम उसट्स भी कर सकते हैं और इसके अलावा हम यू सब्सके और यॉससे चेर कर सकते हैं अने मापको बता हुआ कि अधि देखना है और इंसर लगाना है वो केसे वो मैं आपको बता हुआ ठीक है तो पहला कोश्चन आपके लिए में लेके आया हूं थोड़ा प्रेक्टिस कोश्चन है इससे पहले एक चीज वड़ समझ लीजिए यदि क्रमिक संख्याय चलती है यदि माल ले जाए कि 2, 4, 6, 8 और 10 संख्याय यदि क्रमिक चल रही है क्रमिक का मतलब आपको समझ में आता है क्रम में कहना को मतलब यहां से दो बड़ा फिर दो बड़ा फिर दो बड़ा फिर दो बड़ा इस तरह से संख्याय चलती है तो आप देखिए कितनी संख्याय मेरे पास 5, 1, 2, 3, 4, 5 तो यहां पर आ तो आप पहली संख्या कौन से हो गई मेरी दो दूसरी हो गई दस पहली संख्या और अंतिम संख्या वाला फॉर्मुला लगा रहा हूं यहां ठीक है बारा डिवाइड बाइट टू तो मेरा हो गया हाँ इस तरह से चल रहा हो तो आप यहां कितने नंबर थे पांच यहां पर पैंपे नमबर है चाल तो जब भी एसी चैंग के आया आपके सामता खुशन निकार ना इन दोनों के बीच में जो नंबर रहेगा वह आपका उस्तोत होगा बीच में कितना है पांच अब आता है थोड़ा सा बड़े दाइप का रिखिए यदि मैं कोश्चन लिखता हूं एक सट आप एक काम के पहला सम वाला बताता हूं फिर विश्यम वाला बताएंगे तो पहला मन आप ये देख लिजएक सर्थ सर्थ फेसर्थ एक दो तीन संख्या है मेरे पास ठीक है अब यहां पर तीन संख्याय क्याने बट गफाले यह संख्या होनी चीए कहने का मतला है संख्या नहीं नंबर तॉ कांटिंग्सा ओन Ci सई Dodge यते एक दो तीन विश्यम हो गई एक दो 53 55 57 69 देखी कितने नंबर एक दो तीन चार पाँच के नेक मतला विश्रम नंबर काउंटी हो गए यह मेरा बीचवाला उस्सत हो गया ठीक है अब यदि एसा नहीं होता है यदि चार संख्याए हो 51 53 55 57 एक दो तीन चार चार संख्य होगी यहां पर मैं यह वाला फॉर्मला नहीं लगा सकता ना अब यहां पर आप देखना या तो मैं पेली संख्या को जोड़ू और अंतिम संख्या को जोड़के दो से डिवाइट करूं मेरा उस्सत आएगा लेकिन मैं यहां पर एक तरीका पर बतातो हूँ आपको आते हैं अगर अबैने काम के तरीके पर 1,2,3,4,4 संख्या है उत्ति हैं तो बीच वाली संख्या षित्वाज है संग्धि क्या में कोई फ़रक नहीं पड़ता बस करना है और क्रमिक होणी है चार संख्या है पर इसनए यह कितना नमबर gpick जोब कुश्चन ही योगपल का लेकिन करेंगे हम उसत से आप एक काम कीजिए इनको जोड़िए आप ये नमबर तो जोड़ दोगे लेकिन ये आपके पास में नमबर आ गया है एसे बड़े कुश्चन आप कैसे सोल करोगे उसके लिए क्या करना है थोड़ा सा दिमार्ग लगाना है कुछ मत कीजिए थोड़ा सा एक चीज समझते हैं यह आप है और उसके बाद मैं आपको एक ही कुश्चन में बहुत सरी चीज़े समझा दूँगा हुआँ देखी मेंना आपको एक चीज बताई थी कि ओसमें एधी संख्याओ का मल्टिप्लाइ करते हैं तो अता है आपका योक्पल कि यहाइगा growing संख्या कितनी एक दो तीन चार मैं इसका multiply करता हूं और सभ्सत में संख्या होका multiply करता हूं तो मेरा क्या आएगा योगफल बस तो मेरा औसभू गया चोपन में आपको सिधा निकालना सिकhा दिया है संख्या कितनी चार मल्टिक्ला करता हूं 4.16 20 और 21 यह मेरा सिधा होगे सिधा तरीखा आना चीए आपको यह बोलता है शोट तरीखा यदि यह संख्याए आगे बढ़ जाए यदि यह संख्याए और भी आगे बढ़ जाए चलिए माल लेते हैं आपके नंबर शुरुई एककावन त्रेपन पश्पन सत्तावन उनसाठ एकसठ आपकी संख्याए होगई यह एककावन त्रेपन पश्पन दस संख्याए होगई एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस अब मैंने आपको बता है नंबर कितने होगई दस तो कहने का मतलब है इनके 20 के जो संख्याओं को भी अपना उस्पन होगा एक दो तीन चार पांच यहाँ पर बीच आएगा एक दो तीन चार पांच दोनों तरफ से 20 में हो गया उनसाट और इकसाट की बीच में कौन सा नंबर आता है शाट यह तो हो गया मेरा ओसाथ संख्याओं कितनी है दस मैं दोनों का मल्टिप्लाइ करूँ आ मेरा योगफल आगया थस्सो अब कि आप एक्जाम में इन संख्याओं को योगफल करने बेटोगी यही तो आपको टा नंबर सिस्टम का कोश्टन भी बन जाएगा और आपका ओसाथ भी बन गया और आपका योगफल वाला कोश्टन भी बन गया एक चीज में आपने बहुत सब्सक्राइब चीजा सीख लिए चली अब थोड़ा और आगे दिलते हैं यह ओगया सुब आपका बेसिक बेसिक अब आते हैं कोश्टन पर इसका आपको ओसत याद करना है तो आपको फिर्फर उसत जैने हैं तो आपके पास एक तरीका आप सब को जड़िए फिर पांसे डिवाट कीजिए कि संख्या एक दो तीन चार पांसे डिवैट करते हैं मैं कुछ अलग करता हुँ मेरगो इस्छे हुई कि आप देखिए टीच्छी में तिरेपान इनके बीच में या कि संख्या में माण लेता हूं कोंड ज्यादा पास में कचर्प कर सकेंग इसलिए मैं यहां इनrą के सट्था ज़्यादा हो गया मगरें तो बढ़ रहा है माइनर कम करेंगे अ है कितना मां इस तोreat ग्यादा हो गया यह नया तरीका है भूस चाहरे तो उन पूराना तरीका लगाते हैं जो बहुत ही लंबा मड़़ता है लेकिन कुछ कुछ टीचर अपना खुद का एक्समेंट करते हैं और उसमें कुछ नई चीज़े लाते हैं और आपको हमेश्य अपडेटेट के साथ बने रहना है आप इस सोचते होग में दो साल पूराना तरीका इस्तिमाल करो तो वह नहीं करना है अब यहां पर देखिए आप आप सिधा देखते हो आपको इन सब को चोड़के भाग देना हैं यह तरीका में इसलिए बता हो बहुत काम आएगा इसलिए में यहां से बताना क्यां यहां देखिए हब कितने ज्यादा है सट्य कितना है अब यहां पर और मेरा के पास कितना बचा प्लस का तो यहां से कितना पांच इसमें 37 माइनस होगा कितना बचाएगा 22 अब यहां देखिए नमबर कितने 1,2,3,4,5 कहने को मतलब 22 चारों में बटेगा तो कितना आएगा 4.4 तो किया यह प्लस का है न यह से मेंने को डिवाइट किया तो कितना नंबरे इसो कहा हैं वह कितना बना चार पॉइंट चार में सित्तर में 4.4 बढ़ा दी 45.4 आपका उस्तत होगा अब यदी यह तरीका मैंने आपको बहुत भी डीप में बताया है अब यदी इस तरीकी के आप 5 से 6 कोश्चन कर लेना आप एक्जाम में ऐसे कोश्चन का इंसर 15 सेखण में लाओगे आपको कोई जोड़ना नी कोई भाग लगाना नी सिधा देखिए क्योंकि इसमें क्या होगा कि आप जब इन सब को जोड़ोगे तो आपके बाद बहुत बड़ी केल्कुलेशन है आप कही ना कही गलती कर गए तो आपका एक नंबर गया जोकि एक्जाम में उप्शन बनते यसे है जो एक नंबर आगे पिछे होते हैं फिर आपको डिवाइट करना तो इसकी बजाए क्योणा हम में कुछ एडवांस तरीका करता हूँ क्योंकि इन छोटे-छोटे नंबर होते हैं चोटे-चोटे नंबर में गलतियों की संभावना कहीं से कहीं तक नहोती है लेकिन बड़े नंबर की बात करता हूँ वहाँ पर गलतिया हो जाती है अब एक question आपके लिए अगला question आएगा अगला question मैं आपके लिए लाता हूँ वो देखिएगा आप चलिए अब दो question में देखिए आपके लिए इस type के question exam में पूछे गए है और मैं आपको डिटलम बता हूँ वो ताकि इस type के अदि कुछ नंबर भी change हो या फिर कुसी ओर type को question पूछे जो type यह हो लेकिन अदि इस नंबर से वो change करे तो वो आपको कैसे करना है question पर आते है तीन के प्रथम पांच गुणज आपको पता हूँ ना गुणज किसे बोलते हैं जैसे कि मैं आपको किसी संक्या का भाड़ा बोलनेक बोलता हूँ तो यह 3, 6, 9 यह इसके गुणज हो गए अब एक तरीका तो वो आपको पहले तरीके पहले चलता हूँ उसके ब पहले पांच गुणज लिखूंगा फिर सबको जोड़ूंगा और फिर मैं उसे दो से उन संख्या उसे डिवाइट करूंगा यह वो गया आपका पूराना फोर्मूला जो अपने को इस्तमाल नहीं करना है अब आते हैं कुछ आसान तरीके पर जो आपको जल्दी कैसे करव कुछ देखना है तो है तक्याम आपके लिए कुछ देखता हूं कि मुझे पहले पता है 3 के प्रसप्रक्रा प्रसम गुणज 3 का कौँ सोह होता है स्वयम् 3 तो इन का प्रतम गुण स्वयम तीन और मैं पांच का पांच वा गुण पूछा है तीन का यदि मैं पांच और तीन का मल्टिप्राय करूँआ सिधा मेरा गुण जाजाएगा तो पांच तीया पंद्रा पहला आ गया अंतीम आ गया मुझे बीच वाले से किसी दो कोई लेना सिधा मैं अपना ओस्वाइगा निकालता हूँ पहली संक्या और अंतीम संक्या वाला फोर्मर लगा हुआ तो तीन प्लस पंद्रा डिवाइड बाइड बाइड तू तो कितना हो जाएगा मेरा नो यह मेरा आ गया ओस्वाइग्जामिनर कुछ एडवांस बने और वह 35 तीन के प्रत्र पांच गुणस का ओस्वाइड बता दिया मैंने योगफल बता दिया और वह भी बिल्कुल इजी तरीके से आया समझ में कुछ नहीं करना है पहली संक्या निकाल लिए और अंतीम कौन सा पुचा है पांचा गुणस तो पांच तिया पंद्रा निकल गया दोनों को जोड़ा दो से डिवाइड किया पहली संक्या और अंतीम संक्या वाला फोर्मूला मैंने लगाया मेरा एंसर आपके सामने आ गया आपको कोई भी नंबर लिककर जोनने की जुरूरत नहीं है कोई भाग नहीं देना है सिधा अपना काम हो रहा है मेरे पांच कर दें मेरा एंसर अब आते हैं अगले कोश्चन पर नो और नब्य के बीच नो और नब्य के बीच आठ से भाज संक्याओं को उसत ग्याद किजिए उसत की पूछा है तो एक तरीका तो वह आप 9 से उपर पूछा है तो 8 तो होगा नहीं अगला कौन सा होगा 16 जो 8 से डिव लिए फिर जितने संक्याओं उनसे भाग दीजिए आपका होसत पर अपने को यह नहीं करना है मैं आपको अपने तरीके पर ले चलता हूं मुझे क्या चीए पहली संक्याओं चीए अंतिम संक्याओं चीए और दो से डिवाइड करना है अब मैं आपको यह बता दो पहली सं संक्या मेरे पास कितनी हो गई 16 अब मुझे अंतिम संक्या चाहिए तो मैं अंतिम संक्या काम करता हूँ मैं नभे में 8 से डिवाइट कर दूं तो मेरा आकरी वाला नंबर आएगा उससे मैं 8 से करूं यह तो मेरा एक तरीका तो वह अब यहां पर बहुत सारे तरीके लगते हैं कोई किस तरह से पढ़के आता है कोई अपने वाला लगता तो जिसको जो इजी लगए वह निकाल लें आप तो मैं अपने वाले तरीके से करता हूं 8 otros 8 कितना बच्चा 1 तो 8 έकद 8 तो मेरा आखरी नंबर कौन सो तो ओगया 88, क्योंकि वो कितनी बार ढिवट हो रहा है 11 बार करहना के मतलब आखरी बार को त्हुनों से डिवट हो रहा है 11 बार मैं 11 में 8 को मैरा आखरी नंबर आजाएगा या फिर मैं काम करता हूँ एक तरीका और मैं आपको ले चलता हूँ जो आपके लिए बहुत इजी रहेगा एक तरीका तो यह एक तरीका दिखिएगा मैं नब्बे को 8 से डिवाइट करता हूँ कितना जाएगा? 8 एकम 8 एक बार यह हो गया 10 कितनी बार जाएगा? एक बार कितना बचा? 2 कहने का मतलब है कि 2 बच रहा है तो यदि मैं 90 मैं से 2 माइनस कर देता हूँ 90 मैं से 2 माइनस कर देता हूँ 90 मैं से 2 माइनस किया मैं ना कितना 8 एक तरीका यदि जितना उसमें ज्यादा है वो कम कर देते हैं, तो मेरा आराम से हो जाएगा, ये तरीका सभी जगा लागव होता है, और बहुत से जगा इसका इस्तमाल होता है, ये सबसे इजी पड़ता है, इससे आप, यदि दे दे आपको कि 8, 10, 15 से डिवाइड होने वाली सबसे बड़ी संक्या गयाती है, तो उससे लोग क्या करते हैं, यहाँ पर भी कुछ चीज़े लगती है, एक चीज़ ले चलता हूँ, मैं आपको बहुत सरी चीज़े सिखा हूँ मैं साथ-सात में, दो से डिवाइड करने का तरीका मैं इसको जोडता हूँ, पेले मैं इसको जोड लेता हूँ, चलिए, आप अ को डिवाइट करता हूं दो-दो से मैं इसको डिवाइट करो हूं कितना आएगा आठ और इसको डिवाइट करो हूं कितना आएगा चवालिस अब मैं लिए आठ और चवालिस को जोड़ता हूं तो मेरा बावन इंसर आएगा आप वाला तरीका ये मेरे वाला ये दोनों को अल यह आपका दूसरा तरीका अगला कोशन देखिए आप मैं आपके लिए अगला कोशन लाता हूँ चलिए यह दो कोशन और देखिए आपके लिए लेकर आया हूँ मैं मैं आपको डेटेल में कोशन कर रहा हूँ सभी टैप के कोशन कर रहा हूँ लेवल के question रहेंगे तो पहले इस question पर जाते हैं चाल लगाता विश्यम संख्याओं का उस्त चोसट है थोड़ा करना पीछे जाना आप देखते से इस question का answer बता दोगे मुझे के क्या होगा मैंने आपको बता दिया क्योंकि लगाता चल रही है तो यहां पर तो गया मेरा 64 उनका उस्त अब मेरे को ABCD यानि इससे आजे कितना होगा या 65 और यह होगया पीछे कितना होगा 63 और 61 यह एक्जाम में पूछा गया question है इसलिए मैं आपके लिए लेके आया हूँ सिधा आपने देखने से action लगा एंसर लगा सकते हो बिल्कुल आप एक्टिव रही है बिल्कुल आप देखते से लगा दोगे क्योंकि मैंने आपको इससे पहले बता दिये है कि यह होता कैसे और आएगा कैसे तो मेरा उस्त होगया 64 यह आपके लिए सिधा एंसर बन गया बड़ी संख्या यह हो गई छोट तो मेरा आपको इस चीज़ बता है ति पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या डिवाइट बाइट टू उस्त आ जाएगा मेरा तो मेरे पहली संख्या कौन सी हो गई 21 अंतिम हो गई 49 डिवाइट बाइट टू कितना हो गया यह हो जाएगा आपका 60 डिवाइट बाइट टू तो कितना उसत हो गया मेरा 30 यह हो गया शोट तरीका और यह आया कहा से यह मैंने आपको पहले पूरी तरह से एक्स्प्लेंड किया है हर एक चीज अब यहां पर आपको पूछे कि उनका योगफल ग्याद किजी तो कुछ नहीं करना हमारे पास उसत तो आ गया अब हमें नंब आपका योगफल आ गया कहने का मतलब हमने सीखा उससाथ लेकिन योगफल निकानला भी सिख गये इसलिए में को बहुत सब्सक्राइब बने रहे हैं इसलिए आपको पंदरा भी सब्सक्राइब को पढ़ा रहा हूं वह आपको आगे बताए अच्छा लगे तो लाइक किये तो वह देखिएगा और लाइक जरू किजया हमाई टेम के साथ बने रहे हैं धन्यवाद थैंक यू